पिछले episode में आपने देखा था कि रिमझिम जैसे तैसे ससुराल में अपने काम को सही तरीके से करने की कोशिश कर रही है, लेकिन फिर भी उससे कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो जा रही है और न जाने रिमझिम के ससुराल वाले उसके खिलाफ कौन सा प्लान बना रहे हैं। वही कहानी के अंत में आपने देखा था कि उसकी बहन कल्पना उसे कुछ चौंकाने वाली बात बताती है। अब आगे। कल्पना अपनी बहन को वो बात बता देती है जिसे सुनकर रिमझिम की आंखें फटी की फटी रह जाती है। वो रोने लग जाती है। ये कैसे हो सकता है कल्पना? मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा दीदी, आखिर जीजू ऐसा क्यों कर रहे हैं? अगर आर्यन जी को मुझसे प्यार नहीं था तो उन्होंने मुझसे शादी ही क्यों की? चिंता मत करिए दीदी, आखिर बात क्या है ये मैं पता लगाने की पूरी कोशिश करूंगी। दरअसल कल्पना जब से रिमझिम के ससुराल में आई थी तब से आर्यन न जाने क्यों उसे घूर घूर कर देख रहा था और देख देख कर बहुत ही अजीब तरीके से मुस्कुरा भी रहा था। कल्पना, मेरी किस्मत बहुत बुरी है, मुझे तो मर ही जाना चाहिए। नहीं दीदी, ऐसा मत बोलिए, गलती किसी और की है तो मरना आपको क्यों पड़ेगा? ऐसा क्यों होगा भला? न जाने क्यों हुआ ऐसा मेरे साथ। दीदी आप चिंता मत करिए, हम सब कुछ ठीक करने की पूरी कोशिश करेंगे, इतनी जल्दी हिम्मत मत हारिए। हम्म ठीक है। कल्पना रिमझिम को ऐसे ही बहुत देर तक समझाती रहती है, तब जाकर रिमझिम में थोड़ी हिम्मत आती है। तो कल्पना, मैं भी पता लगाने की कोशिश करूंगी कि आखिर आर्यन जी ऐसा क्यों कर रहे हैं और क्या वो मुझसे प्यार नहीं करते हैं? हाँ दीदी, सच्चाई तो हम लोग पता लगाकर ही रहेंगे। दोनों बातें कर ही रही थी तभी रिमझिम की सासू माँ उसे बुला लेती है। आई माँ जी, बस दो मिनट। चलो दीदी। रिमझिम वहां से चली जाती है और अपने काम में लग जाती है, लेकिन बेचारी काम करते वक्त अपनी आंखें नम किए हुए बार बार आर्यन के बारे में ही सोचती रहती है। हे भगवान, मुझे किस जन्म की सजा दे रहे हैं आप? और रिमझिम ऐसे ही अपनी आंखें नम किए हुए अपना काम करती रहती है। वहीं दूसरी ओर कल्पना अपनी माँ से बात कर रही है। माँ, ये बताइए, दीदी का इतना बड़ा घर है और यहाँ पर एक भी नौकर नहीं है। जब से हम लोग आए हैं तब से बस दीदी अकेली ही सारा काम कर रही है। बेचारी थकती नहीं होगी क्या? अरे तो इससे तुझे क्या लेना देना है, काम तो रिमझिम ही कर रही है ना, तू थोड़ी ना कर रही है। तू चुपचाप आराम से बैठ और एसी की हवा खा। माँ, आप ऐसे कैसे बोल सकती हो, दीदी पराई हो गई है। अब तो आप थोड़ा बदल जाइए, देखिए तो दीदी की क्या हालत हो रही है। अरे बस बस, चुप रह तू, मैं तो जा रही हूँ टीवी देखने। तुझे पता है रिमझिम की सास के कमरे में कितना बड़ा टीवी लगा है? बाप रे बाप, मैंने तो अपनी जिंदगी में कभी भी इतना बड़ा टीवी नहीं देखा है। सच में अमीर लोगों की तो बात ही अलग होती है। माँ, मैं आपसे दीदी की प्रॉब्लम के बारे में बात कर रही हूँ और आप टीवी के पीछे पड़ी हैं। देख, अब मैं लास्ट बार कह रही हूँ, मेरा मूड मत खराब कर। मैं यहाँ पर एंजॉय करने के लिए आई हूँ, तेरी बकवास सुनने नहीं आई हूँ। बेहतर होगा कि तू चुप रहे और एंजॉय कर, समझी?
माँ सुनो तो। गुस्से में काजल वहां से चली जाती है। थोड़ी देर में शाम हो जाती है और आर्यन और से घर आ जाता है। तभी कल्पना थोड़ी देर बाद आर्यन के कमरे में जाती है। हेलो जीजू, ये देखिए तो, ये ड्रेस कैसी लग रही है मुझ पर?
वाह, इस ड्रेस में तो तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो साली जी। कहीं जा रही हो क्या?
हाँ, मेरी फ्रेंड है एक, वो इसी शहर में रहती है। आज उसका बर्थडे है तो उसी की बर्थडे पार्टी में जा रही हूँ।
अच्छा, मैं भी चलूं क्या?
<laughs> क्यों, वहां तो लड़कियां ही लड़कियां होंगी, आप वहां पर क्या करोगे?
अच्छा चलो कोई बात नहीं।
वैसे जीजू, आप चाहें तो हम दोनों कल कॉफी पर चल सकते हैं। कल्पना की मुंह से ये बात सुनकर आर्यन बिल्कुल चौंक जाता है।
क्या?
हाँ जीजू, अगर आप चाहें तो हम चल सकते हैं।
अच्छा, लेकिन अचानक से तुम्हें क्या हो गया? सब ठीक है ना?
हाँ जीजू, सब तो ठीक है, लेकिन कुछ दिनों से मैं ठीक नहीं हूँ।
क्यों, क्या हुआ?
वो मैं आपके लिए पागल हो चुकी हूँ जीजू, मुझे हर जगह बस आप ही दिखाई देते हैं।
क्या?
हाँ जीजू, आप बताइए ना, आप मेरे बारे में क्या सोचते हैं?
हाँ कल्पना, मुझे भी तुम बहुत अच्छी लगती हो। मुझे तुम्हारी सारी चीजें बहुत पसंद आती हैं।
सच्ची?
मुच्ची।
तभी बाथरूम से रिमझिम बाहर निकलती है। दरअसल रिमझिम बाथरूम में छिपी हुई थी और इन दोनों की बातें सुन रही थी। आर्यन जी, आपने मेरे साथ ऐसा क्यों किया?
अ, वो, वो रिमझिम, मेरी कोई गलती नहीं है।
जीजू, नाटक बंद करिए। आप जिस तरीके से हमें देखते हैं, क्या हमें पता नहीं चलता कि आप क्या सोच रहे हैं? आपके मन में वाकई में क्या चल रहा है, ये जानने के लिए ही हमने ये नाटक किया है। हाँ आर्यन जी, आप हमसे प्यार नहीं करते तो क्यों की हमसे शादी?
रिमझिम, मुझे माफ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैं कसम खाता हूँ अब से ऐसा कभी नहीं करूंगा। मैं ही बेवकूफ था जो तुम्हारी जैसी पत्नी मिलने के बावजूद भी ऐसी हरकतें करने लगा।
और इस तरह आर्यन रिमझिम के सामने गिड़गिड़ाने लगता है, इसीलिए रिमझिम का मन पिघल जाता है। आर्यन उसके पैरों में पड़कर माफी मांगने लगता है। ठीक है आर्यन जी, हमने आपको माफ किया। आप जैसे भी हैं हमारे पति हैं, हम आपका सम्मान करते हैं, लेकिन प्लीज दोबारा ऐसा मत करिएगा। हाँ जीजू, प्लीज ऐसा दोबारा मत करिएगा, वरना हम अपनी दीदी को यहाँ से ले जाएंगे।
हाँ कल्पना, I am sorry, आगे से ऐसा बिल्कुल नहीं होगा।
चलिए दीदी। दोनों बहनें वहां से चली जाती है। वहीं इसके बाद आर्यन सीधे अपनी माँ के पास जाता है और उसे इन सारी घटनाओं के बारे में बता देता है।
माँ, मेरा तो बोलने का बहुत कुछ मन कर रहा था, लेकिन मैं अपनी बहन के लिए चुप था, वरना दोनों को ऐसा सुनाता ना कि दोनों जिंदगी भर याद रखती। माँ, आप इन दोनों का अच्छे से क्लास लेना आज से।
तू चिंता मत कर बेटा, इन दोनों को तो मैं खून के आंसू रुलाऊंगी। और वैसे भी तू तो जानता ही है इनकी माँ क्या करती थी पहले, तो जाहिर सी बात है कुछ असर तो बेटी पर आएगा ना।
हाँ माँ।
वहीं दूसरी ओर कल्पना भी अपनी माँ काजल को भी ये सारी बातें बता देती है, लेकिन काजल तो उसे उल्टा चुपचाप रहने के लिए कहती है। तू ज्यादा जज बनने की कोशिश मत कर, समझी? जैसा भी चल रहा है चलने दे, तुझे उसकी जिंदगी से क्या लेना देना। अरे हमें हर महीने तीस पैंतीस हजार मिल जाते हैं बस, और क्या। माँ सच में आप बहुत लालची हो। और ये कहकर कल्पना उस कमरे से बाहर चली जाती है। वहीं काजल को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। खैर वहीं चंद्रा अपने बेटे की बात सुनकर बहुत गुस्से में थी, इसीलिए वो रिमझिम को सबक सिखाने के लिए सीधे रसोई में जाती है। ये माइक्रोवेव तो खुला ही है, बंद करना भूल गई क्या आज भी? हाँ माँ जी सॉरी, बंद करना भूल गई, अभी बंद करती हूँ। जब भी कुछ बोलो तो बस यही बोलती है कि बंद करना भूल गई, बंद करना भूल गई। अरे बिजली का बिल क्या तेरा बाप भरेगा? ये सुनकर रिमझिम को बहुत बुरा लगता है, लेकिन बेचारी अपनी सासू माँ के सामने कड़वे घूंट पीकर रह जाती है। माँ जी आगे से ऐसा नहीं होगा। अरे अपना ये डायलॉग ना अपने पास ही रख, बार बार एक ही डायलॉग चिपका देती है मुझे। अब ये बता कि खाना बन गया कि नहीं? जी माँ जी सब कुछ बन गया है, बस रोटियां बनानी रह गई है। तो कब तक बनाएगी तू रोटियां? कल तक बनाएगी क्या? दिख नहीं रहा रात के साढ़े नौ बज गए हैं। सासू माँ वो माँ से कई दिन के बाद मिली ना, तो बस माँ के साथ थोड़ा बात कर रही थी, इसीलिए टाइम का पता नहीं चला। अरे तेरी माँ क्या कहीं की मिनिस्टर है जो उसके साथ बैठकर मीटिंग कर रही थी तू? जल्दी से रोटियां बना दे, वो भी पांच मिनट के अंदर। माँ जी लेकिन पांच मिनट के अंदर इतनी सारी रोटियां कैसे बनेगी, और आज तो एक्स्ट्रा रोटी भी बनानी है। मुझे कुछ नहीं सुनना, बस तुझे पांच मिनट में रोटियां बनानी है तो बनानी है। अगर रोटियां नहीं बनी ना तो हम बाहर से ऑर्डर करके खा लेंगे, और अगर बाहर से खाने में मेरी या इनकी तबीयत बिगड़ी तो इसकी जिम्मेदार बस तू ही होगी। नहीं माँ जी ऐसा मत बोलिए, मैं कोशिश करूंगी कि पांच मिनट में रोटियां बन जाए। हम्म जल्दी। तभी वहां कल्पना आ जाती है। आंटी जी बुरा मत मानिएगा, लेकिन मैं ये पूछना चाह रही थी कि आपके घर की नौकरानी बिजली काम पर कब वापस लौटेगी? कल्पना ये क्या बोल रही है तू? अरे नहीं नहीं, बोलने दो बोलने दो, तुम लोग तो जो मन चाहे वो बोल सकते हो भाई। नहीं आंटी आप गलत समझ रही हैं, मैं तो बस नौकरानी बिजली के बारे में पूछ रही हूँ। चुप हो जा कल्पना। अरे दीदी नौकरानी अगर काम पर नहीं आ रही है तो पूछने का हक भी तो बनता ही है ना, इसमें क्या गलत बोल दिया मैंने? तो कान खोलकर सुन लो मैडम, इस घर में अगर तुम्हारी बहन को रहना है ना तो घर का सारा काम करना होगा। और हाँ, हमने हमारे घर की नौकरानी को काम से निकाल दिया था, अब तो सब पता चल गया ना मैडम कल्पना, अब तो खुश हो? लेकिन आंटी आपका इतना बड़ा घर है, एक नई नौकरानी रखने में क्या हो जाएगा?
कुछ ज्यादा ही बदतमीज है तुम्हारी छोटी बहन रिमझिम, इससे कह दो अपना मुंह बंद कर ले, वरना अच्छा नहीं होगा। नहीं आंटी जी, मैंने कोई गलत बात नहीं बोली है, आपको तो बेवजह ही मुझ पर गुस्सा आ रहा है। रसोई में हल्ला गुल्ला सुनकर बाकी लोग भी वहां पहुंचते हैं। अरे चुप कल्पना, अरे समधन जी, मेरी छोटी बेटी को माफ कर दीजिएगा, छोटी है ना तो ज्यादा लाड़ प्यार मिलने के कारण ऐसी हो गई है। वहीं रिहाना अपनी माँ के पास जाकर धीरे से कुछ कहती है। माँ, अब इतना ज्यादा भी मत करो ना, कहीं ऐसा ना हो कि भाभी घर छोड़कर चली जाए। और चंद्रा चुप हो जाती है कि तभी रिमझिम का सर घूमने लगता है और वो बेहोश होकर वहीं गिर जाती है। तो आखिर रिमझिम को ये क्या हो गया था और क्या आगे रिमझिम की जिंदगी में सब कुछ ठीक हो जाएगा? जानने के लिए देखिएगा गरीब बहू की अमीर रसोई का आखिरी episode.